आज मैं आपके लिए पाइन केक की बहुत ही आसान सी recipe लेकर आई हूँ, जो एकदम सॉफ्ट और स्वादिष्ट बना है। इस केक को मैंने नॉर्मल घर की कटोरी और चम्मच से नाप करके बनाया है और साथ ही साथ इसे कड़ाही में बनाया है। इसके लिए आपको ओवन की भी आवश्यकता नहीं है। तो यह केक आप भी बहुत आसानी से अपने घर में बना सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आपको भी यह केक की recipe बहुत पसंद आएगी।
नमस्ते दोस्तों, Bhanuja -the Homemaker में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए recipe वीडियो शुरू करते हैं।
केक को बनाने के लिए सबसे पहले हम मोटे तले का एक कढ़ाई लेंगे। जैसा कि मैंने बताया कि हम इसे कढ़ाई में बनाएँगे और इस तरह का स्टैंड अगर आपके घर में होगा तो आप इस तरह से इसे बीच में रख देंगे। अगर स्टैंड नहीं है तो आप इस तरह का प्लेट ले लें घर में, जो सब्जी प्लेट होता है जिसमें हम लोग सब्जी देते हैं। तो इस तरह का सब्जी प्लेट है तो इसे उल्टा करके और कढ़ाई के बीचों बीच में रख सकती हैं। आप कढ़ाई की जगह में टोपिया या गंजी कहा जाता है वो भी मोटे तले का ले सकती हैं। तो मैंने स्टैंड रख दिया और ये अच्छे से ढकने वाला एक ढक्कन लेंगे और इस तरह से ढक देंगे। आँच को मैंने धीमा करके और इसे प्री हीट होने देंगे। अब हम लेंगे केक को बनाने के लिए इस तरह का केक टिन। अगर आपके घर में केक टिन नहीं है तो इस तरह का जो स्टील का टोपिया या गंजी होता है उस तरह का ले सकती हैं या कोई भी बर्तन कटोरा ले सकते हैं। और इसको हमने अच्छी तरह से रिफाइंड या घी से इस इस तरह से ग्रीस कर दिया है, यानी अच्छी तरह से चिकना कर दिया, बटर पेपर गोल काट करके और इसके बीच में लगा दिया है। और ऊपर से भी हमने रिफाइंड को थोड़ा सा लगा दिया है बटर पेपर के ऊपर भी। अगर आपके घर में बटर पेपर नहीं है तो आप बच्चों के पेज, जो कॉपी का पेज होता है उसे भी गोल काट करके और उसके ऊपर रिफाइंड लगा करके बना सकती हैं, या बिना पेज के भी या बटर पेपर के भी बना सकती हैं। अब हमने लिया है एक मिक्सिंग बाउल और उसमें डाल देंगे आधा कटोरी हमने दूध लिया है। ये घर का कटोरी है और आप किसी भी कटोरी को सेट कर सकती हैं और उसी के अनुसार सारी चीज़ ले सकती हैं। तो हमने आधा कटोरी नॉर्मल टेम्परेचर का दूध लिया है। ये उबला हुआ दूध है लेकिन ये नॉर्मल टेम्परेचर का है। और इस तरह का विनेगर जो बाज़ार में आता है जिससे हम पनीर फाड़ते हैं उसे हमने वन टेबल स्पून लिया है, यानी एक बड़ा चम्मच। ये बड़ा चम्मच है, घर के, घर का जो भी बड़ा चम्मच है आप उसे ले सकती हैं। और ये हमने उसे दूध में डाल दिया विनेगर को और इसे अच्छी तरह से इस तरह से मिला लेंगे। और इस तरह मिलाने के बाद हम इसे ढक करके रख देंगे। उसके बाद हम एक छन्नी लेंगे और जितना भी सूखा सामग्री हम इसमें यूज करेंगे उसको पहले छान लेंगे। तो हमने यहाँ लिया है उसी कटोरी से एक कटोरी भर करके मैदा, और ये लेबल करके आप ले सकती हैं ऊपर से। एक कटोरी मैदा हमने लिया है, ये ग्राम में 120 या 30 ग्राम होगा। और इसके बाद इसमें डालेंगे मिल्क पाउडर। तो अगर आपके घर में मिल्क पाउडर है तो आप इस तरह से, अगर नहीं है तो इस तरह से दस दस रुपया का जो पाउच मिलता है उसे दो पाउच मंगा सकती हैं। तो उससे एक केक बहुत ही आसानी से बन जाता है। तो मैंने वो दस रुपया वाला पाउच ही लिया है। तो एक पाउच डालने के बाद थोड़ा कम लग रहा है तो दूसरा पाउच डाल देंगे। तो दो पाउच डालने के बाद आधा कटोरी हो जाता है। ये देखिए, ये आधा कटोरी हो जाता है और हमें आधा कटोरी ही चाहिए इसमें डालने के लिए मिल्क पाउडर।
तो आप कोई भी मिल्क पाउडर ले सकते हैं। ये देखिए, आधा कटोरी मिल्क पाउडर हम इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा कम है, लेकिन उससे कोई दिक्कत नहीं है, वो चलेगा। आधा आधा कटोरी हमने लिया है पिसी हुई चीनी, यानी जितना मैदा आप लेंगे आप अपने हिसाब से उसका आधा चीनी लगता है केक में। तो आधा कटोरी हमने पिसी हुई चीनी लिया है। हाफ टी स्पून हमने लिया है बेकिंग सोडा, हाफ टी स्पून ही लेंगे हम बेकिंग पाउडर। कोई भी चम्मच सेट कर सकती हैं जो आपके घर में उपलब्ध है, जो छोटा चम्मच होता है। और उसके बाद हम दो चुटकी डाल देंगे नमक, यानी थोड़ा सा नमक डाल देंगे, क्योंकि केक में नमक थोड़ा सा डालने पर ये मीठे को बैलेंस करता है और केक और ज़्यादा अच्छा लगता है। तो हमने लिक्विड जो रखा है, यानी दूध और विनेगर को जो मिक्स करके रखा था, उसी में डाल देंगे। हाफ कटोरी हमने रिफाइंड ऑयल लिया है। आप इसकी जगह पर घी पिघला हुआ या बटर भी ले सकती हैं पिघला हुआ। और रिफाइंड ऑयल लीजिएगा जिसमें स्मेल नहीं हो। स्मेल रहने से केक का स्वाद अच्छा नहीं होता है, तो आप बिना स्मेल वाला रिफाइंड ऑयल लीजिएगा। और इन सबको हम अच्छी तरह से हैंड विस्कर या चम्मच से, अगर आपके पास हैंड विस्कर नहीं है तो आप चम्मच से इसे अच्छी तरह से फेंट ले। एकदम गाढ़ा दूध जैसा हो जाना चाहिए, क्रीमी दूध, क्रीम जैसा। ये देखिए, इस तरह से हमने इसे अच्छी तरह से फेंट लिया है। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर है तो आप उससे भी थोड़ा सा फेंट सकती हैं। तो ये देखिए, इस तरह से गाढ़ा दूध हो गया है, तो हम इसे रख देते हैं और जो हमने सूखा सामग्री जो सारा लिया है उसमें इसको छान लेंगे। तो इसको छानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसमें जो हमने चीनी पीसा हुआ रहता है, जो बेकिंग पाउडर होता है, उसमें कुछ भी थोड़े बहुत दरदरा पार्ट होता है तो वो निकल जाता है इससे, और इससे हमारा केक जो है वो बहुत ज़्यादा ही स्पंजी और अच्छा बनता है। तो ये देखिए, जो चीनी हमने पीसा था उसमें, अब इस सबको हम अच्छी तरह से हैंड विस्कर से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप चम्मच से भी मिक्स कर सकती हैं। तो ये देखिए, इसे इस तरह से मिक्स कर लेंगे। एक ही तरफ से फेंटना है इसको, इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। आप इसे थोड़ा-थोड़ा करके भी डाल सकती हैं ताकि जो लम्स है वो पड़े नहीं। और मैंने एक ही बार डाल दिया था, आप थोड़ा-थोड़ा करके भी मैदा को डाल सकती हैं। तो इस तरह से हम इसे कट और फोल्ड विधि से मिला लेंगे। तो बैटर जो है वो थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, तो हम थोड़ा सा दूध और लेंगे, यानी दो तीन चम्मच और दूध लेंगे, या यूँ समझिए कि वन फोर्थ कप दूध हमने और लिया है। और इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके दूध और डालेंगे, जो हमने एक चौथाई कप दूध लिया है। तो आप अपने हिसाब से ही दूध डालिएगा, क्योंकि बैटर ना ज़्यादा पतला होना चाहिए और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। तो जो हमने लिया था दूध वन फोर्थ कप, वो सब हमने डाल दिया है। इसे हम अच्छी तरह से फेंट लेंगे, यानी इस तरह से कट फोल्ड विधि से इस तरह से करते हुए इसे फेंट लेंगे।
ये देखिए हमने इसे फेंट लिया है। तो हम इसे pineapple cake बना रहे हैं तो इसमें पाइनएप्पल एसेंस डालेंगे। तो ये हमने लिया है पाइनएप्पल एसेंस और ये वन फोर्थ टी स्पून है। ये देखिए, ये बाज़ार में आपको आसानी से मिल जाएगा। और पाइनएप्पल केक का जो फ्लेवर होता है बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आपके पास नहीं है तो आप वनीला एसेंस भी डाल सकती हैं, वन फोर्थ टी स्पून या हाफ टी स्पून भी डाल सकती हैं। तो इस तरह से हम इसे अच्छी तरह से फिर एक बार मिला लेंगे। और ये देखिए इस तरह का घोल होना चाहिए जो केक का है। इसके बाद आप जो भी बर्तन में बना रही हैं उसमें डाल दीजिए। तो मैं यहाँ केक टिन में बना रही हूँ तो मैं इसमें डाल देती हूँ। और ये देखिए इस तरह से डालने पर जो इस तरह से प्लेट बनते जा रहा है वैसा ही घोल होना चाहिए केक का, तब एकदम परफेक्ट केक बनता है। और इस तरह से हमने इसे डाल दिया और उसके बाद सारा घोल डालने के बाद हम इस तरह से जो कटोरे में बचा है उसे भी इस तरह से निकाल करके डाल देंगे। और सारे डालने के बाद हम जो स्पैचुला है उससे अच्छी तरह से इसे सेट कर लेंगे, टैप करेंगे तीन चार बार। और उसके बाद अगर थोड़ा बहुत बबल निकल रहा है इसमें तो इस तरह से स्पैचुला एक बार इस तरह से इससे सेट कर लें। और सेट करने के बाद इसे तीन चार बार और टैप कर लें तो जो बैटर है वो अच्छी तरह से सेट हो जाता है। अब पहले से जो कढ़ाई है उसे हमने गरम किया है उसमें हम डाल देंगे जो केक का बैटर है, इसे बीचों बीच इस तरह से रख देंगे और उसके ऊपर अच्छी तरह से सेट होने वाला ढक्कन, ताकि हवा जो है वो बाहर न निकले, उसका भाप जो है बाहर न निकले, इस तरह से वैसे ही ढक्कन लीजिएगा। तो इस तरह से हमने इसे ढक दिया और धीमा आंच करके इसे 20 मिनट के बाद हम इसे खोलेंगे। हालाँकि केक को बनने में 30 से 40 मिनट लग जाता है कढ़ाई में, उससे ज़्यादा भी लग सकता है अगर आप का टेम्परेचर कैसा है। तो ये देखिए जो हमने ढक्कन 20 मिनट के बाद हम इसे निकाल रहे हैं तो जो ढक्कन हमने ढका था वो केक फूलने के बाद उसमें टच कर गया, तो केक जो है एक तरफ से थोड़ा सा उसमें बिगड़ गया है। तो उसके बाद हमने इस तरह के गड्ढा वाला जो ढक्कन था उसे ले लिया और 10 मिनट और बेक किया था धीमी आंच में। और ये देखिए एकदम परफेक्ट जो केक है वो बेक हो चुका है। तो हम इसमें डाल करके टूथपिक देख लेते हैं कि ये केक अच्छी तरह से बेक हुआ है कि नहीं। तो टूथपिक जो एकदम साफ निकल रहा है, यानी एकदम गीला इसमें नहीं आ रहा है, एकदम सूखा सूखा निकल जा रहा है। तो इस तरह से दो तीन बार हम टूथपिक डाल करके देख लेंगे। बीच में भी डाल दीजिए, किनारे में भी डाल करके आप टूथपिक देख सकती हैं। और ये एकदम स्पंजी बना है, एकदम बहुत ही अच्छा सॉफ्ट बना है। तो हम गैस बंद कर दिए हैं और इसे निकाल लेते हैं।
और इसे ठंडा होने देते हैं। अच्छी तरह से जब ठंडा हो जाएगा तब हम इसे डीमोल्ड करेंगे, यानी इसे प्लेट में निकालेंगे। और ये देखिए जो हमने ओवन में बनाया था एक केक तो ये ओवन में बना हुआ केक है और ये भी अच्छी तरह से बेक हो चुका है। तो 180 डिग्री पर आप 35 से 40 मिनट के लिए बेक कर सकती हैं। तो दोनों को हम अच्छी तरह से ठंडा हो जाने देते हैं। उसके बाद ये देखिए हमने इसे प्लेट में निकाल दिया है। प्लेट में निकालते समय का वीडियो शूट नहीं हो पाया तो इसके लिए क्षमा कर दीजिए।
केक को निकाल रही हैं अच्छी तरह से, केक टिन ठंडा हो जाने के बाद उसे किनारों को चाकू से एक बार फिरा ले और उसके बाद उल्टा करके और दो तीन बार टैप कर ले तो केक जो है वो आसानी से बाहर निकल जाता है। तो इस तरह से हमने दो केक बनाया है, एक ओवन में बनाया था और एक कढ़ाई में। तो दोनों ही बहुत ही अच्छा सॉफ्ट और एकदम जालीदार बना है। जब हम इसे काट करके दिखाएँगे तो आपको यकीन हो जाएगा कि घर में भी आप बहुत ही आसानी से pineapple केक या कोई भी केक बना सकती हैं। तो ये देखिए हमने इसे काट लिया है। हालांकि हमने इसे हस्बैंड के बर्थडे के लिए बनाया था, लेकिन मैं इसे काट करके आपको दिखाती हूँ। और ये देखिए कितना अच्छा जाली बना है और ये बिल्कुल सॉफ्ट एकदम रुई जैसा बना है। और स्वाद में तो पूछिए मत, pineapple केक का बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। तो अगर आपको पसंद है पाइनएप्पल तो आप pineapple केक अपने घर में आसानी से बना सकती हैं।
इस केक को मैंने हस्बैंड के बर्थडे था उसी के लिए बनाया था। तो एक केक को तो मैंने काट लिया था, दूसरा केक मैंने ऐसे ही रखा था। फिर हमने इस सभी केक को हमने थ्री लेयर में काट कट कर लिया। और सजाने के लिए भी कुछ खास मेरे घर में नहीं था, थोड़ा बहुत क्रीम था तो उसी के उसी से मैंने इस केक को सजाया था। तो ये देखिए थ्री कट करके और मैंने क्रीम से सजा दिया। और उसके बाद हमने पाइनएप्पल जेल को घर ही में बनाया है। अगर आपको इसकी recipe चाहिए तो आप कमेंट ज़रूर करिएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।